तो गाइस बहुत टाइम से चैनल पर डिमांड आ रही है कि सर सबसे पॉपुलर स्टेरॉयड जिसे हम ANAVAR के नाम से जानते हैं उसके ऊपर प्लीज़ आप वीडियो बनाएं। इसकी पॉपुलैरिटी काफ़ी बढ़ रही है, जो कि मेल में नहीं फीमेल में भी काफ़ी बढ़ रही है, तो उसके बारे में आप हमें कुछ बताएं। तो देखिए जो ANAVAR है ना, वो स्टेरॉयड का फॉर्मुलेशन हुआ था ईयर 1960 में, और इस स्टेरॉयड का जो फॉर्मुलेशन हुआ था वो कुछ पर्पस की वजह से होता है। देखिए बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स होते हैं जो लोग सीवियरली अंडरवेट होते हैं due to chronic infection, due to surgery, due to trauma, तो उन्हें ANAVAR जो है प्रिस्क्राइब किया जाता था, क्योंकि ANAVAR की एक प्रॉपर्टी है कि ये मसल मास को बढ़ाता है। तो ऐसे सीवियरली अंडरवेट पेशेंट में ये वेट बढ़ाने का काम करता है, इस वजह से इस स्टेरॉयड को जो है फॉर्मुलेट किया गया था। साथ ही साथ बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स जिन्हें बोन पेन होता है ड्यू टू ऑस्टियोपोरोसिस, उन्हें भी ANAVAR प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो ये सब ANAVAR के बेनिफिट्स थे, पर क्योंकि ANAVAR मसल मास इंक्रीज करता था इसीलिए बॉडी बिल्डिंग में इसका अब्यूज होना चालू हो गया। रिसर्चर्स के अकॉर्डिंग जब कुछ पार्टिसिपेंट्स को डेली 12 हफ्तों तक 2.5 mg ANAVAR की डोज दी गई तो ये पाया गया कि ANAVAR ने ना ही उन पार्टिसिपेंट्स में 7 lbs मसल गेन किया है, बल्कि 4 lbs फैट लॉस भी किया है। तो ANAVAR एक ऐसा स्टेरॉयड है जो मसल गेन करने के साथ साथ फैट लॉस भी करता है। और गाइस जो ANAVAR के बेनिफिट्स है ना, वो मसल गेन और फैट लॉस तक ही सीमित नहीं है। बहुत सारे ऐसे प्लेयर्स जिन्हें अपनी स्ट्रेंथ उस टाइम पे बढ़ानी होती है जब वो कट पे हैं, जब वो अपने बॉडी में फैट बहुत कम करना चाहते हो, पर उस फैट कम करने के दौरान उन्हें बहुत कम कैलोरीज खानी होती है, और उस कम कैलोरीज खाने के दौरान उनकी स्ट्रेंथ गिरे ना, उल्टा बढ़े, तो उस टाइम जो है कुछ प्लेयर्स भी ANAVAR लेते हैं, क्योंकि ANAVAR स्ट्रेंथ को जो है इंप्रूव करता है, परफॉर्मेंस को जो है इंप्रूव करता है। इसीलिए ANAVAR जो स्टेरॉयड है वो सिर्फ बॉडी बिल्डिंग में ही पॉपुलर नहीं है, सिर्फ बॉडी बिल्डर्स में ही पॉपुलर नहीं है, बल्कि इसे rugby players, ice hockey players, ये लोग भी लेते हैं अपनी स्ट्रेंथ जो है इंप्रूव करने के लिए। अभी बॉडी बिल्डिंग इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा पॉपुलर जो है ANAVAR स्टेरॉयड क्यों है, इसके दो प्रमुख रीज़न है। सबसे पहला रीज़न, बहुत सारे लोग जिन्हें स्टेरॉयड लेना होता है पर वो स्टेरॉयड के साइड इफेक्ट से डरते हैं, वो लोग टिपिकली ANAVAR चूज करते हैं, क्योंकि ANAVAR बाकी के स्टेरॉयड से कंपैरिजन में बहुत ही कम साइड इफेक्ट्स देता है। दूसरी चीज, ANAVAR वुमेन लोगों का फेवरेट स्टेरॉयड है, ये फीमेल लोगों का फेवरेट स्टेरॉयड है। फीमेल लोगों के दो फेवरेट स्टेरॉयड हैं, आ, दूसरा वाला स्टेरॉयड नहीं है, एक जो स्टेरॉयड है वो है ANAVAR, जिसके बारे में आज आप लोग को बता रहा हूं। दूसरा जो वो लोग ओरली फॉर्म में ज़्यादा लेती हैं वो है CLENBUTEROL। CLENBUTEROL के ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं, आप लोगों को जाना है तो दे, जाके देख सकते हैं। तो ANAVAR का ये पॉपुलैरिटी का एक दो बहुत प्रमुख रीज़न है, एक तो ये कम साइड इफेक्ट देता है as compare to other steroids, और दूसरा फीमेल्स में भी ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। अभी जो ANAVAR है वो विदाउट प्रिस्क्रिप्शन बेचना इलीगल है, इसीलिए आपको ये मेडिकल शॉप पे अवेलेबल नहीं होगा, आप बिना प्रिस्क्रिप्शन के इसे नहीं ले सकते। पर इंटरनेट पे ये बहुत ही ईजिली मौजूद है, इसीलिए लोग इसलिए लेते हैं। पर लीगल वे में अगर आप इसे मेडिसिन शॉप से लेना चाहें, किसी ड्रग स्टोर से लेना चाहें, तो ये आपको नहीं मिलेगा अनटिल एंड अनलेस आपके पास उसका प्रिस्क्रिप्शन हो। और डॉक्टर्स लोग अगर किसी पेशेंट को ANAVAR प्रिस्क्राइब भी करते हैं तो उन पेशेंट को जो डोजेस देते हैं, उन अडल्ट्स को जो डोजेस देते हैं, वो 2.5 mg to 20 mg की होती है, जो उन्हें कुछ टाइम पीरियड के लिए, छोटे टाइम पीरियड के लिए ही लेनी पड़ती है, दिन में 2 से 4 बार डिवाइड करके। पर बॉडी बिल्डर्स जब इसे लेते हैं तो वो 10 टू 100 टाइम्स ज्यादा लेते हैं। जो डॉक्टर्स लोग पेशेंट्स को प्रिस्क्राइब करते हैं उससे 10 टू 100 टाइम्स ज्यादा डोज में लेते हैं और काफी लंबे टाइम तक लेते हैं। और गाइस, ANAVAR भी साइड इफेक्ट पैदा करता है, क्योंकि जब भी कोई ANAVAR लेना चालू करता है तो इस तरह से एडिक्ट हो जाता है ANAVAR के, क्योंकि ANAVAR बॉडी बहुत अट्रैक्टिव कर देता है, तो इस तरह से लोग एडिक्ट हो जाते हैं कि ANAVAR छोड़ नहीं पाते, बहुत लंबे लंबे टाइम तक लेते रहते हैं। इसीलिए ANAVAR के बहुत सारे साइड इफेक्ट्स भी है। आगे हम इन्हीं साइड इफेक्ट्स के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहला साइड इफेक्ट देखिए, स्टैट्स के according most of the Anavar जो आपको मार्केट में ईजिली मिल जाता है, जो आपको इंटरनेट पे ईजिली मिल जाता है, वो फेक होता है। आपको पता ही नहीं कि उसमें एक्चुअल में क्या है। इसीलिए गाइस ये एडवाइजेबल नहीं है, चाहे आप मेल हो या आप फीमेल हो। दूसरे साइड इफेक्ट की बात करें तो बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। रिसर्च के अकॉर्डिंग एक 31 ईयर का ओल्ड मेल, ठीक है, उसे हॉस्पिटल के इमरजेंसी रूम में भर्ती करना पड़ा। क्यों भर्ती करना पड़ा? क्योंकि उसे जो है हेलुसिनेशन और रैप्डोमियोलिसिस की प्रॉब्लम हो गई थी। हेलुसिनेशन मतलब क्या हो गया? अनयूजुअल बिहेवियर। और रैप्डोमायोलिसिस में क्या होता है कि ये एक ऐसी बीमारी है कि आप में परमानेंट डिसेबिलिटी भी हो सकती है। तो ये जो 31 ईयर का ओल्ड बंदा था, जो ओल्ड मेल था, ये एक मेटल की शॉप पे काम करता था और जिस दिन वो हॉस्पिटल में एडमिट हुआ उसके एक दिन पहले ही उसको मेटल शॉप में अजीब अजीब सी आवाजें सुनाई देने लग गई, उसे कुछ फिगर्स दिखने लग गए, जिसे हम हेलुसिनेशन बोलते हैं। तो इस वजह से उसे हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ा। और हॉस्पिटल में जब उससे उसकी हिस्ट्री पूछी गई तो उसने बताया कि मैं कोई भी सप्लीमेंट नहीं लेता हूं, कोई भी मेडिसिन नहीं लेता हूं, पर मैं पिछले छह हफ्ते से ANAVAR ले रहा हूं। ठीक है, इसलिए दूसरा साइड इफेक्ट आप लोग ध्यान से सुनिए अगर ANAVAR लेने की आप सोच रहे हैं। तीसरे साइड इफेक्ट की बात करें तो देखिए, कोई भी स्टेरॉइड्स अगर आप लेते हैं तो आप में वो टेस्टोस्टेरोन के प्रोडक्शन को बढ़ाता है। देखिए, पर स्टेरॉइड आपको आपके बॉडी में तभी टेस्टोस्टेरोन के प्रोडक्शन को बढ़ाता है जब आप स्टेरॉइड ले रहे होते हैं। जैसे ही आप स्टेरॉइड छोड़ते हैं वो आपके नेचुरल टेस्टोस्टेरोन के प्रोडक्शन को भी बहुत कम कर देता है। तो मैक्सिमम लोग जो ANAVAR लेते हैं वो ये सोचते हैं कि क्योंकि ANAVAR के साइड इफेक्ट्स इतने नहीं हैं, ये बहुत ही माइल्ड स्टेरॉयड है, इसलिए ANAVAR छोड़ने के बाद हमारा टेस्टोस्टेरोन, नेचुरल टेस्टोस्टेरोन डिक्लाइन नहीं होगा। पर गाइस ऐसा नहीं है। एक रिसर्च में ऐसा पाया गया है कि वो लोग जो लोग ANAVAR लेते थे, ANAVAR छोड़ने के बाद भी उनमें नेचुरल टेस्टोस्टेरोन का प्रोडक्शन 40% से डिक्लाइन हो गया। चौथा साइड इफेक्ट देखिए, सेवरल स्टडीज में ऐसा देखा जा चुका है कि ANAVAR लेने वालों में इरिटेबिलिटी, चिड़चिड़ापन, अग्रेशन, गुस्सा और एंजाइटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, और ये इस हद तक बढ़ जाता है कि वो उनमें आ, उनसे वायलेंस भी क्रिएट करा सकता है। इसीलिए गाइस माने या ना माने, ऐसा भी देखा गया है कि वो लोग जो लोग ANAVAR लेते हैं वो लोग मैरीजुआना, कोकेन, हीरोइन ये सब भी उन्हीं सब डीलर से लेते हैं जिससे वो स्टेरॉयड लेते हैं। अब ये सब वो क्यों लेते हैं? क्योंकि ANAVAR के जो साइड इफेक्ट होते हैं, जो आप में इरिटेबिलिटी, एंजाइटी और चिड़चिड़ापन, अग्रेशन ये सब पैदा करते हैं, उस इफेक्ट को काम करने के लिए लोग हीरोइन और कोकेन जैसे चीज़ जो है लेने लग जाते हैं। बात करें पांचवें साइड इफेक्ट के बारे में तो देखिए बहुत सारी जो फीमेल्स होती है ना, वो स्टेरॉयड जनरली क्यों नहीं लेती हैं? देखिए वो स्टेरॉयड जनरली इसलिए लेती हैं क्योंकि एनाबॉलिक स्टेरॉयड लेने से मैनली कैरेक्टरिस्टिक्स डेवलप होने लग जाते हैं, जैसे हम विरिलाइजेशन बोलते हैं, ठीक है। तो जो फीमेल होती हैं वो इन विरिलाइजेशन से बहुत ही अफ्रेड होती हैं, इसलिए वो स्टेरॉयड नहीं लेती। पर बहुत सारे फीमेल का ऐसा मानना है कि क्योंकि जो ANAVAR है वो बहुत ही माइल्ड स्टेरॉयड है, इसलिए ये हमें वो मैनली कैरेक्टरिस्टिक्स, विरिलाइजेशन डेवलप नहीं करेगा। पर गाइस देखिए, ANAVAR लेने वाली मोस्ट ऑफ द फीमेल में ऐसा देखा गया है कि क्योंकि ANAVAR लेने से उनकी बॉडी इतनी अट्रैक्टिव हो जाती है, इसलिए वो ANAVAR के आदी हो जाती हैं, जिसकी वजह से वो ANAVAR को लंबे टाइम तक लेती हैं। तो भले ही एक माइल्ड स्टेरॉयड क्यों ना हो, इसे लंबे टाइम तक वो लेने के बाद उनमें मैनली कैरेक्टरिस्टिक जैसे उनके फेस पे हेयर, उनकी आवाज़ मर्दों की तरह बहुत डीप हो जाती है। तो ये सब साइड इफेक्ट्स फीमेल को भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि ANAVAR इतना आसान नहीं है छोड़ना जितना आप लोग सोचते हैं। बात करें छठे साइड इफेक्ट के बारे में तो देखिए जो ANAVAR है वो 17 अल्फा अल्काइलेटेड स्टेरॉयड है, जो कि आपके लिवर के लिए बहुत ही ज़्यादा टॉक्सिक होता है, ये आपके लिवर सेल्स को डैमेज करता है। एक रिसर्च हुई थी जिसमें थर्टी मेल बॉडी बिल्डर्स को लिया गया, उन्हें तीन ग्रुप में डिवाइड कर दिया गया। एक ऐसा ग्रुप था जिसने कभी एनाबॉलिक स्टेरॉयड नहीं लिया था, दूसरा ग्रुप ऐसा था जिसने तीन महीने पहले एनाबॉलिक स्टेरॉयड लेना छोड़ा था, और तीसरा ग्रुप ऐसा था जो एनाबॉलिक स्टेरॉयड ले रहा था। स्टडी के अंदर में यह पाया गया कि वो पार्टिसिपेंट जिन्होंने तीन महीने पहले स्टेरॉयड लेना छोड़ दिया था, उनमें भी जो लिवर सेल का डैमेज हुआ है वो अभी तक पूरी तरह से सही नहीं हुआ है। मतलब अगर आप ANAVAR लेते हैं तो उसके द्वारा जो आपका लीवर सेल डैमेज हुआ है, जो आपके लीवर पे वो इम्पैक्ट किया है, वो पूरा का पूरा तुरंत सही नहीं होता, वो महीनों महीनों तक आपके बॉडी में वैसे ही प्रेजेंट रहता है, आप महीनों महीनों तक सफ़र कर रहे होते हैं। बात करें गाइस सबसे लास्ट साइड इफेक्ट के बारे में, तो बोलने को तो बहुत कुछ है, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं आपको अपनी स्क्रीन पे एक टेबल दिखा दे रहा हूं। तो ये सब साइड इफेक्ट्स भी आपको ANAVAR से दिख सकते हैं। और गाइस मैं जैसे कि बहुत बार बोल चुका हूं कि कोई भी चीज़ माइल्ड, स्ट्रॉन्ग ये मत सोचिए। देखिए जब आप स्टेरॉयड लेना चालू करते हैं, ठीक है, आपकी बॉडी अट्रैक्टिव होने लग जाती है, ठीक है। तो जब आपकी बॉडी अट्रैक्टिव होने लग जाती है तो आप उसके आदी हो जाते हैं, एक तरह का नशा हो जाता है, क्योंकि आप इतने अच्छे हो गए हैं, इतने बल्कअप हो गए हैं, अच्छे अच्छे मसल आ गए हैं। अब जब आप स्टेरॉयड छोड़ेंगे तो वापस से कम होने लग जाएगा, तो आपसे वो देखा नहीं जाएगा। तो चाहे वो माइल्ड स्टेरॉयड ही क्यों ना हो, अगर आप उसके एडिक्ट हो गए तो आपकी लाइफ खराब हो सकती है, ठीक है गाइस, इसलिए प्लीज आप इसे ना लें।